Mera Afsana चैनल पर आप सभी का स्वागत है। उस दिन सवेरे स्कूल जाने में मुझे बहुत देर हो गई थी। मन में बड़ा डर लग रहा था। वैसे तो कोई बात नहीं थी, लेकिन हेमिल मास्टर साहब ने यह कह जो दिया था कि मैं सबसे सकर्मक और अकर्मक क्रियाओं की परिभाषा पूछूँगा, और मुझे एक फूटा शब्द भी याद नहीं था। एक क्षण के लिए मेरे मन में आया कि आज स्कूल ही न जाऊँ और सारा दिन इधर उधर कहीं से बाहर ही बिता दूँ। दिन बड़ा अच्छा था, आसमान साफ था और मीठी मीठी धूप फैली हुई थी। सड़क के किनारे वाले जंगल में चिड़िया खूब चहक रही थी और लकड़ी चीरने की जो मिल है उसके पिछवाड़े सिपाही कवायद कर रहे थे। यह सब कुछ उन अकर्मक और सकर्मक क्रियाओं से कहीं ज़्यादा दिलचस्प था, लेकिन फिर भी अपनी तबीयत को रोकने का बल मुझमें था, इसलिए मैंने स्कूल की तरफ लंबे लंबे डग बढ़ाए। टाउन हॉल के पास से गुजरते हुए मैंने देखा कि बुलेटिन बोर्ड के सामने बड़ी भीड़ इकट्ठी है। गत दो वर्षों से लड़ाई हारने, सेनापति की आज्ञाओं आज्ञाओं, बजट आदि की जितनी भी बुरी खबरें थी वे सब इसी बुलेटिन बोर्ड पर प्रकाशित हुई थी। और मैंने चलते चलते ही सोचा, अब कौन सा नया मामला उठ खड़ा हुआ है। पर मैं रुका नहीं, भरसक तेजी से लमक लमक कर चलने लगा। डॉक्टर लोहर जो अपने नौकर के साथ खड़ा वहाँ बुलेटिन पढ़ रहा था, चिल्लाया, बबुए भागो मत जाओ, वक्त से बहुत पहले तुम स्कूल पहुँच जाओगे। मैंने सोचा यह मेरा मजाक उड़ा रहा है और मैं अपनी उसी रफ्तार से चलता ही गया। हाँफता हाँफता स्कूल पहुँच गया। स्कूल लगने पर हमेशा ही इतना शोरगुल होता था कि वो सड़क पर सुनाई पड़ता था। डेस्क के खुलने बंद होने की फटफटाहट, ज़ोर ज़ोर से एक साथ सबक पढ़े जाने की एक तेज़ आवाज़, यहाँ तक कि ठीक ठीक शब्दों को समझने के लिए कान पर हाथ रखने पड़ते थे। और सबसे ऊपर मास्टर साहब के रूल का का रोर, जो उसे बार बार मेज़ पर पटकने से होता था। किंतु इस समय सब कुछ शांत था। मैं सोच रहा था कि जब मैं चुपके से जाकर अपने डेस्क पर बैठने की कोशिश करूंगा तो बड़ी हलचल मचेगी, परंतु उस दिन तो वास्तव में सब ऐसे चुप नजर आ रहा था जैसे इतवार की सुबह हो। खिड़की में से ही मुझे दिखाई दिया कि क्लास में सब लड़के अपनी अपनी जगह पर बैठे हैं और हेमिल मास्टर साहब अपना लोहे वाले भयानक रूल बगल में दबे हुए चक्कर काट रहे हैं। मुझे सामने के दरवाजे को ही खोलकर अंदर क्लास में घुसना पड़ा। अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि उस समय मैं कितना डरा हुआ और सहमा हुआ हूँगा, किंतु कुछ नहीं हुआ। मास्टर साहब बड़ी मुलायमियत से कहा, बच्चू फैज़, जाकर जल्दी से अपनी जगह बैठ जाओ, हम तुम्हारे बिना ही पढ़ाई शुरू करने वाले थे।
बेंच पर कूद कर मैं अपने डेस्क पर जा डटा। जब तक कि मेरा डर कुछ कुछ दूर हो गया, मैंने नहीं देखा कि मास्टर साहब आज ज़रा कोट, चुन, चुनटेदार कमीज़ और काली रेशमी टोपी सबकी सबकी सब चीज़ें बेल बूतों से कड़ी हुई पहने हुए हैं। यह कपड़े वे केवल उस दिन पहनते थे जिस दिन इनाम बंटता था। यही नहीं बल्कि सारा स्कूल एकदम शांत और गंभीर था। और मुझे ताजुब तो सब हुआ जब मैंने देखा कि पिछली बेंच पर जो हमेशा खाली पड़ी रहती थी, गंवार लोग भी बिल्कुल हमारी तरह चुप बैठे थे। तिपंखा टोप लगाए बुढ़ा हौसर बैठा था, जो किसी ज़माने में नगर का मेयर था। इसके सिवाय एक भूतपूर्व पोस्ट साहब भी अन्य व्यक्तियों के साथ बैठे हुए थे। सब के सब मातमी मुद्रा बनाए हुए थे। हौसर साहब अपने साथ एक पुरानी फटी चिथड़ा प्राइमर उठा लाए थे। उसी खोले हुए अपने घुटनों पर रखे थे। उनकी बड़ी बड़ी ऐनक भी उसी पर रखी हुई थी। मैं यह सब देखकर आश्चर्य ही कर रहा था कि हेमिल साहब अपनी कुर्सी पर चढ़े और उसी मुलायमत तथा विनम्र स्वर से, जिसमें कि आते आते ही मुझे बोले थे, कहने लगे, लड़कों, आज मैं तुमको सबक पढ़ा रहा हूँ। बर्लिन से आज्ञा आई है कि आल्जक और लॉरेन के स्कूल में सिर्फ़ जर्मन की पढ़, जर्मन ही पढ़ाई जाए। तुम्हारे लिए कल से कोई नए मास्टर साहब आ जाएँगे, इसलिए आज फ्रेंच का यह तुम्हारा आखिरी सबक है। खूब ध्यान से पढ़ना। और यह शब्द मेरे कान पर जैसे बिजली की तरह गिरे। अब समझ में आया कमबख्तों ने उस बुलेटिन बोर्ड पर क्या लिखा था। फ्रेंच का मेरा आखिरी सबक, आखिरी। और अभी तो मुझे अच्छी तरह लिखना भी नहीं आया है और यही सब ख़त्म। मैं आगे नहीं पढ़ सकूँगा क्या? हाय हाय, मैंने अभी तक अपने सबक न याद करने का कितना बुरा किया। बेकार ही चिड़ियों के अंडों की तलाश में घूमता रहा। बेकार ही अपना वक्त इधर उधर आवारागर्दी में खोया किया। वे किताबें जिनकी सूरत देखकर मुझे बुखार चढ़ता था, व्याकरण इतनी भारी थी, ले जाने से आफत पड़ती थी। और वह महात्माओं की कहानियाँ आज सब मुझे पुराने दोस्तों की तरह लग रही थी, जिसमें जुड़ा होना अब असंभव मालूम हो रहा था। और बेचारे मास्टर साहब भी तो वो अब हमेशा के लिए जा रहे हैं और मैं उन्हें कभी नहीं देख सकूँगा। सिर्फ़ इस कल्पना मात्र से ही मैं हेमिल साहब सख्ती को भूल गया और भूल गया उनके उस लोहे के रूलर को भी। हाय बेचारा, आज इसी आखिरी सबक के उपलक्ष्य में ही उसने अपने इतवार वाले बढ़िया कपड़े पहने थे। हाँ, और मेरी सम, समझ में आया कि गाँव के वे वृद्ध सज्जनगण क्यों पीछे बेंचों पर बैठे थे और इतने सुस्त थे। अब वे फिर कभी स्कूल में आ जा नहीं सकेंगे। मास्टर साहब की चालीस वर्ष की सेवा के प्रति अपनी कृतज्ञता प्रकट करने और उस देश का अभिनंदन करने, जो अब उनका नहीं रहा, वे लोग आए थे। मैं यही सोच विचार कर रहा था कि मेरा नाम पुकारा गया। अकर्मक क्रिया की परिभाषा सुनाने का अब मेरा नंबर था। क्या उस अकर्मक क्रिया की कठिन परिभाषा को बिना एक गलती किए ही मैं ज़ोर से और साफ साफ नहीं कह सकता था? लेकिन पहले ही शब्द में मैं गड़बड़ा गया और बुत बना खड़ा रहा। दिल मेरा धक धक कर रहा था और ऊपर आंख उठाने की हिम्मत नहीं होती थी। मास्टर हेमिल ने कहना शुरू कर दिया, फ्रेंच मैं तुम्हें फटकारूंगा नहीं, तुम्हें खुद ही शर्म आनी चाहिए, कितनी बुरी बात है। आज लोग रोज़ रोज़ यही कहते थे, ओह बहुत तेरा वक्त है, कल पढ़ लेंगे, और तुम देखो कि यही कहते कहते हम कहाँ पहुँचे। कल हमारे लिए नहीं आएगा, कल आज कल में वो जर्मन लोग आ जाएंगे और कहेंगे, यह क्या बात है, तुम लोग बनते हो फ्रांसीसी हो पर अपनी ही भाषा न लिख सकते और न पढ़ सकते हो। अब फ्रेंच एक तुम ही ऐसे नहीं हो, वरना हम में से और भी न जाने कितने ऐसे हैं जिन्होंने यह भर्त्सना सुनने को मिल सकती है। तुम्हारे पिता तुम्हें पढ़ने के लिए चिंतित नहीं थे, वे तुम्हें किसी खेत या मिल में काम पर लगा देना पसंद करते थे, जिससे कि तुम और तुम्हारी आमदनी हो। और मैं भी दोषी ही हूँ। क्या मैंने अक्सर ही पढ़ने के बजाय तुम्हें अपने बगीचे में पानी देने नहीं भेजा है? और जब मैं मछली का शिकार को जाता था तब भी तो तुम्हें एक दिन की छुट्टी दे जाता था। इस प्रकार हेमिल साहब इधर उधर की बातचीत करते करते फ्रेंच भाषा पर ही आ गए। कहने लगे, संसार की सबसे सुंदर भाषा है, यह सबसे ज़्यादा साफ और सही है। हमें इसकी पूरी रक्षा करनी होगी, क्योंकि जब देश गुलाम हो जाता है तब उसकी स्वतंत्रता आपस आपस लेने की केवल एक ही कुंजी शेष रह जाती है और वह कुंजी है उसकी भाषा। परतंत्रता की जेल में बंद मनुष्य के लिए अपनी भाषा ही उसकी स्वतंत्रतादायक कुंजी है। यह कह चुकने के बाद मास्टर साहब ने व्याकरण खोली और सबक पढ़ाने लगे। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ कि वह तो सब वह सब समझ में खूब अच्छी तरह आ रहा था। मेरा ख्याल है कि न तो मैंने कभी इतना ध्यान लगाकर कभी पढ़ा ही नहीं था और न मास्टर साहब ने ही तबीयत लगाकर इतनी अच्छी तरह कभी पढ़ाया ही था। ऐसा मालूम होता था बेचारे जो कुछ जानते थे, जाने से पहले वह सब भी पढ़ा लेना पढ़ा देना चाहते थे और सो भी एक ही बार हमारे दिमागों में ठूस देना चाहते थे। व्याकरण के बाद सुलेख शुरू हुआ। आज हेमिल साहब हम दोनों के लिए नई नई कॉपियाँ लाए थे, जिसमें बड़े ही सुन खूबसूरत गोल गोल अक्षरों में लिखा हुआ था, आलजक फ्रांस आलजक। इतने बड़े बड़े शब्दों में लिखी इन कॉपियों में सफ़े क्लास भर में ऐसे लगते थे जैसे हर एक डेस्क पर झंडा फहर रहा हो और सब चुपचाप बैठे लिखने में तन्मय थे। पन्नों पर चलती हुई।
नींबों की आवाज़ भर होती थी। एक बार कुछ भौरे कमरे में उड़ आए, किंतु किसी ने भी उसकी ओर ध्यान नहीं दिया। छोटे छोटे बच्चों ने भी नहीं, जो अक्षरों की गुलाई को भी ध्यानपूर्वक इतनी सावधानी से बना रहे थे, जैसे वे गुलाइयाँ भी फ्रेंच हो। छत पर कबूतर बोल रहे थे। मैंने सोचा, क्या इन कबूतरों को भी जर्मन बोलने के लिए मजबूर करेंगे? लिखते लिखते जब मेरी नज़र हेमिल साहब की तरफ़ उठ जाती तो मैं देखता कि वे कमरे के किसी एक एक न एक चीज़ पर टकटकी लगाए देखता कि वे कमरे किसी न किसी एक टकटकी लगाए देखते होते, मानो वो अपने मस्तिष्क में यह चित्रित कर लेना चाहते हों कि उस छोटे से क्लास रूम में सब चीज़ों, सब चीज़ें कैसी लग रही थी। ख्याल कीजिए, चालीस बरस से वे इसी कमरे में हैं, इसी कमरे में जहाँ उनके सामने हमेशा उसी क्लास में बैठी रही और जिसकी खिड़की के बाहर बागीचा चमकता रहा। पूरे चालीस वर्ष सब कुछ वैसा ही था, केवल डेस्क और कुर्सियाँ घिस घिस कर चिकनी हो गई थी। बागीचे में वालनट का पेड़ बड़ा हो गया था और वो हाफ बेल जो स्वयं उन्हें अपने हाथों से लगाई थी, खिड़कियों के सहारे बल खाती हुई छत पर जा पहुँची थी। उफ, बेचारा गरीब, यह सब छोड़ते हुए उसके दिल में कितना दर्द उठ रहा होगा। छत पर के ऊपर उनकी बहन संदूक ठीक कर रही थी, सो उसकी खटर पटर की क्लासरूम में सुनाई पड़ रही थी। कल ही उन्हें देश छोड़कर जाना छोड़कर चला चला जो, जो जाना है। वो हरेक का सबक सुनने की हिम्मत बांधे रहे। सुलेख लिखाने के बाद इतिहास का एक पाठ उन्होंने पढ़ाया। फिर बच्चों ने बाबेबी ओ बू करके शोर करना शुरू कर दिया। वहाँ कमरे में पंखे बेच पर एक वृद्ध हौसर ने चश्मा पहनकर अब प्राइमर दोनों के हाथ में पकड़कर पढ़ना शुरू कर दिया और वे भी चिल्लाया सही रहे थे। भावावेश में उनकी आवाज़ कांपने लगी थी और हमें सुनने में इतना मज़ा आ रहा था कि खूब हंसने और शोर करने को जी चाहता था। आह, और वो आखिरी सबक मुझे कितनी अच्छी तरह याद है। यकाएक गिरजे के घंटे के बाहर बारह बजे और इसी के बाद एजिलस के घंटे ने भी ठीक इसी वक्त कवायद करते लौटते हुए प्रशियन सैनिकों की तुरही भी खिड़की के पास सुनाई पड़ी। हेमिल मास्टर साहब भी कुर्सी से उठ खड़े हुए, बिल्कुल पीले पीले और लंबे लंबे लग रहे थे। मुझे इतने कि जितने मुझे कभी नहीं मालूम पड़े थे। दोस्तों, उन्होंने कहा, मैं और जैसे उनके गले में कुछ अटक गया, वो आगे बोल नहीं सके। मेज पर से चाक का एक टुकड़ा उठाकर वे चुपचाप बड़ी शान के साथ ब्लैक बोर्ड की तरफ़ चले। उस पर जितने बड़े बड़े अक्षर लिखे जा सकते थे उनमें लिख दिया, फ्रांस जिंदाबाद। और लिखकर उन्होंने अपना सर दीवार के शेयर टिका दिया। बिना बोले उन्होंने अपना हाथ हिलाकर आदेश दिया, जाओ, स्कूल ख़त्म है। तो दोस्तों, आपकी ये शिक्षाप्रद कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। कहानी पढ़ने सुनने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।